ये वाट्सव गाई विस इस सांतनू और वल्कम बैक तो माई चैनल टेक्ट आपस्टान तो दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे यूट्यूब चैनल पे कौपीडाइट आ जाता है और हम लोग को पता भी नहीं चलता है क्योंकि बहुत सरे बंद्रे ऐसा होता है कि जो अपना यूट्यूब चैनल का जीमेल है उस जीमेल को डेली कर डेली चेक नहीं करते हैं और कभी-कभी ऐसा भी होता है जोस्तों कि जीमेल पे कोई भी नोटिफिकेशन आता नहीं है फिर भी हम लोग का चैनल पर कौपीडाइट आजा आए सो आज के विडियू में हम लोग के वीडियो बहुत सब्सक्राइब होने वाली है तो चलिए देख लेते हैं तो अगर आपके पास लैपटप नहीं है तो कोई बाल नहीं आप अपने मोबाइल से भी देख सकते हैं आप सिंपली गूगल प्रोम में जाके अपना यूटुब चैनल को उपें कर लिए और उसके आप यहां पर देख सकते हैं एकदम राइट साइट पर मेरा चैनल का लोगो है इस लोगो पर आपको क्लिक करना है अपने चैनल पर लोगो पर क्लिक करने के बात फस्ट एक ओप्सन आएगा योड चैनल योड चैनल आपको क्लिक करना है उसके बात दोस्तों आपको यहां चैनल का जो dashboard है वो open हो जाएगा तो दोस्तों ये मेरा एक date channel है इस channel से मैं आपको दिखाड़ा हूँ तो देखिए, simply आपको एकदम left side पे नीचे एक option मिलेगा dashboard के नीचे, videos एक option मिलेगा simply आपको videos option पे click करना है जैसे ही आप videos option पे click कर देते हो तो आप अपने channel पे जितने सारे videos डाले हो वो सारे के सारे यहाँ पे so हो जाएगा, ठीक है तो एकदम उपर देखिए दोस्तों यहाँ पे filter के एक option मिलेगा ठीक है, यहाँ पे filter के एक option मिलेगा, तो यह filter option पे click करने के बाद, यहाँ पे देखिए फर्स्ट एक copyright claims वाला option आपको मिलेगा, ठीक है यह filter वाला जो तीन दाख का option है इससे click करना है और copyright claims वाला option पे आपको click करना है, जैसे ही आप अपने copyright claims option पे click करते हो तो आपके channel पे जितने सारे copyrights videos है, जिस video पे copyrights आ गया है, copyright claims आया है, वो सारे के सारे वीडियो यहाँ पे so हो जाएगा, ठीक है तो देखिए मेरे इस channel पे सब एक ही वीडियो copyright है, इसलिए मेरा यह वाला वीडियो यहाँ पे आ गया है ठीक है, यह copyright claims तो आप यहाँ से देख सकते हैं वीडियो पे कितने सारे copyright claim आया है अगर आप देखना चाहते हैं, कि आपने channel पे कुछ copyright strike आया है या नहीं वो देखने के लिए आपको simply यहाँ पे settings option पे click करना होगा तो जैसी अप settings option पे click करते हो, तो यहाँ पे 5 option आपको दिखने को मिलेगा, channel, general चैनल, upload, permission, community तो आपको simply channel option पे click करना है उसके बाद यहाँ पे रेखिए 4 option है basic info, advanced settings, branding and featured eligibility तो आपको featured eligibility option पे click करना होगा जैसी आप featured eligibility option पे click करते हो तो नीचे, एकदम नीचे यहाँ पे blue color के option देखने को मिलेगा status and featured तो status and features option पे आपको click करना होगा, जैसी आप status and features पे click करोगे तो यहाँ पे आपका channel का यह इस तरह का एक interface आपको open हो जाएगा जहाँ पर यहाँ पे देखिए दोस्तु channel violation यहाँ पे लिखा है आपका 0 of 3 copyright strike आपके channel पे अगर 3 copyright strike आजाता है 90 दिन के अंदर तो आपका channel YouTube से बंद कर दिया जाता है तो यहाँ पे आपको channel पे कोई भी strike नहीं आया है मेरे channel पे अभी तक कोई भी strike नहीं आया है और यहाँ पर 0 of 3 community guideline strike तो मेरे channel पे कोई भी community guideline strike and copyright strike यह दोनों चीज नहीं आया है तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं अपने channel पे copyright strike आया है या नहीं आया है तो दोस्तो अगर आप एक YouTube वाड़ हो तो यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना उसके साथ वीडियो को समझने में कहीं भी दिक्कत आती है तो नीचे कमेंट जरूर करना मैं हड़े कमेंट कर डिप्लाइए लता हूँ उसके साथ दोस्तों अगर आप अभी कमेंट कर सब्सक्राइब नहीं किया